Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. तो आज हम करने वाले हैं एक बहुत ही अमेजिंग सी, बहुत ही यूनिक सी पजल, जो है Wheel of Fortune puzzle. शायद आपने पहले कभी नहीं देखी होगी और शायद देखी भी हो सकती है। तो बेसिकली ये जो Question है SBI PO और sbi clerk mains दोनों के ही लेवल का Question है। इस Question में एक ट्रिक पॉइंट है, एक ट्रिक लाइन है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आप वो ट्रिक पॉइंट को, आप वो ट्रिक लाइन को फाइंड कर पाए या नहीं। अगर आपको ये Video पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलना, और अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना।
तो आते हैं हम अपने Question पर। ये Question आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है। आप Video को पॉज करके Question को बनाना शुरू कीजिए और जितना भी टाइम आपको लगे वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करना। ये Question IBPS guide से लिया गया है। इस Question के PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके PDF डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं कि ये Question में बोल क्या रहा है। Question में इसने बोला है कि एक व्हील ऑफ फॉर्चून है, ये एक तरीके की गेम है जिसमें क्या होता है कि हमारे पास तीन कंसेंट्रिक सर्कल्स हैं जो कि हम देख पा रहे हैं इस वाली फिगर में। उन व्हील्स को हम लोग घुमा देते हैं इकट्ठे और, अ, इनकी जो कंसेंट्रिक व्हील की जो शेप है या फिर जो भी इनकी फिगर है वो हमें दी गई है। इनमें एट कलर्स की अरेंजमेंट होगी, बट इस ऑर्डर में हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, ऐसा कुछ फिक्स्ड नहीं है। तो जो आपको एट पोजीशंस दिख रही हैं यहाँ पे हम अपने कलर्स को फिट करेंगे। उसके बाद उसने क्या बोला है कि each wheel has eight equal parts, जैसे कि आपको दिख रही हैं eight positions with eight different colours in the same circular order. अब जैसे कि मैंने आपको बोला कि इस Question में एक ट्रिकी पॉइंट है, अगर आपने उस ट्रिकी पॉइंट को पकड़ लिया तो आपका Question with in minutes Solve हो जाएगा। मतलब ये आपको लगेगा ही नहीं कि मेंस लेवल का Question है। तो जैसे कि हम लोग देखते हैं ना कि मेंस, मेंस, अ, जो एग्जाम होता है उसमें हमारे कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हमें फ्री के नंबर देके जाते हैं, ये उन्हीं क्वेश्चंस में से एक है। तो अब इसने बोला है कि डिफरेंट कलर्स जो हैं वो सेम सर्कुलर ऑर्डर में आएंगे। उसका मतलब क्या है? अब ये लाइन आपने समझ ली तो मतलब आपका पूरा का पूरा Question Solve हो गया। अब देखो हम, हमारे पास यहाँ पे एट कलर्स थे, ठीक है। इन एट कलर्स का जो ऑर्डर बनेगा ना, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पे ऑर्डर बन रहा है red, white, orange, yellow, pink, green, I am taking just an example, blue and violet. For example हमारा ये वाला ऑर्डर बन चुका है हमारे सर्कल्स में। तो अब ये जो दो बाकी के सर्कल्स हैं ना, इनमें भी जो कलर्स होंगे वो इसी ऑर्डर में आएंगे, मतलब रेड के बाद व्हाइट आएगा, व्हाइट के बाद ऑरेंज आएगा, ऑरेंज के बाद येलो आएगा एंड सो ऑन। इसी ही सेम सर्कुलर ऑर्डर में हमारे कलर्स बनेंगे, बट कलर्स आगे पीछे हो सकते हैं, मतलब ज़रूरी नहीं है कि रेड के नीचे रेड आए, क्योंकि अगर रेड के नीचे ही रेड आ रहा है तो हम गेम खेलेंगे कैसे? That's a simple logic, that's a common sense. तो जो सेम कलर्स हैं वो हम देखेंगे उनकी कंडीशंस आगे क्या रहती हैं। तो ये वाले जो कलर्स हैं ना, तो मतलब रेड यहाँ पे आ सकते हैं और रेड के बाद जो भी हमारी सर्कुलर अरेंजमेंट इस फॉर्म में चल रही है, मतलब रेड के बाद व्हाइट, व्हाइट के बाद ऑरेंज, तो हमारी ये अरेंजमेंट इसकी ऐसे ही चलेगी। पोजीशंस डिफर हो सकती हैं कलर्स की in each concentric circle. I hope मैंने आपको ये वाला पॉइंट क्लियर कर दिया। और यही एक बेसिक पॉइंट था, बेसिक जो कहें कि एक ट्रिक पॉइंट था, ये हमने पकड़ लिया। अब हमारा Question बहुत इजीली Solve हो जाएगा। उसके बाद उसने बोला है कि आउटर मोस्ट सर्कल में अगर व्हाइट पार्ट जो है, व्हाइट पार्ट आता है तो वो इमीडिएट राइट रहेगा पिंक पार्ट के, पिंक के इमीडिएट राइट रहेगा white in every circle. Similarly, the position of white part is immediate to the right of pink part in innermost and middle wheel. अब ये वाला हमारा आउटरमोस्ट सर्कल हुआ, ये वाला हमारा मिडल हुआ, ये वाला इनरमोस्ट। अब तीनों में ही जो व्हाइट और पिंक की अरेंजमेंट है कुछ इस तरीके से रहेगी कि जो पिंक है उसके इमीडिएट राइट में जो आएगा वो व्हाइट होगा। अब हम देखते हैं अपनी कंडीशंस को। कंडीशन में उसने क्या बोला है कि जो तीनों व्हील्स हैं उनको साइमल्टेनियसली रोटेट किया जाता है और जब ये जो व्हील्स हैं ये स्टॉप हो जाते हैं तो अगर तीनों के तीनों व्हील्स में सेम कलर होगा, मतलब ईच पोजीशन में सेम कलर होगा, तभी जो प्लेयर है he is said to be the, he is said to win the fortune, मतलब वो गेम जीत जाता है। अगर इनमें सेम कलर होगा, मतलब पोजीशन वन में रेड रेड रेड, एग्जाम्पल लेके बता रही हूँ, इसमें green green green, blue blue blue, orange yellow, ये समझ में आई आपको बात? मतलब अगर सब में सेम कलर होंगे तभी जो, अ, उसका जो पार्टिसिपेंट है या फिर जो खिलाड़ी है, he is set to win the game, जब ये तीनों जो हमारे पास सर्कल्स हैं उसमें सेम कलर्स हों। Is that okay? और हमने पहले भी इस ट्रिक पॉइंट को पढ़ा था कि उसने बोला था कि उनका जो ऑर्डर है वो सेम होगा, तो अगर उनका ऑर्डर सेम होगा तभी तो वो सर्कल्स में सेम जगह पे आ पाएंगे ना। कैसे? अगर मान लो कि आप इनका ऑर्डर सेम ना रखो, जैसे रेड के बाद ग्रीन, ग्रीन के बाद ब्लू आना चाहिए ना, बट रेड के बाद आप ले रहे हो ब्लू, ब्लू के बाद आप ले रहे हो ग्रीन, तो इनका ऑर्डर सेम कैसे आ पाएगा हर एक सर्कल में? नहीं आ पाएगा ना। तो आपको जो ऑर्डर है वो सेम लेना है। उसके बाद उसने क्या बोला है कि जो अरेंजमेंट्स है ये, आ, उसके बाद बोला है कि जो रॉबर्ट है उसने अपनी टर्न खेली है और वो गेम हार गया है, और हमने कुछ उसकी टर्न की ऑब्जर्वेशंस ली हैं कि उसने गेम को कैसे खेला था। जो भी डायरेक्शंस हमें दी हुई हैं वो किस तरीके से दी हुई हैं कि जो सर्कल है वो ऑपोजिट टू द सर्कल हमें इसकी अरेंजमेंट करनी है। ऑपोजिट टू द सर्कल अगर हमें अरेंजमेंट करनी है तो आपको केस पता होगा, जब भी हम सीटिंग अरेंजमेंट करते हैं अपनी आउटसाइड ऑफ द सर्कल में, तो हम लोग एरोज बाहर को लगाते हैं। अगर आपको पता होगा तो हम लोग एरोज इसकी बाहर लगाते हैं ना। आप इसको मान के चलो कि आप कलर्स की सीटिंग अरेंजमेंट कर रहे हो यहाँ पे, क्योंकि जब भी सर्कल आ जाता है तब हम लोग मान के यही चलते हैं ना कि हम लोग सीटिंग अरेंजमेंट कर रहे हैं, तो आप लोग यहाँ पे कलर्स की सीटिंग अरेंजमेंट कर रहे हो। और किस हिसाब से कर रहे हो कि कलर्स जो हैं वो इस पोजीशन में बैठे हैं कि वो लोग सर्कल के बाहर देख रहे हैं। Is that okay? अगर किसी को इसका जो है बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं पता है इनसाइड आउटसाइड का, तो मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेके बता देती हूँ। अगर मान लो ये सर्कल है, इसमें चार लोग बैठे हैं, if they are looking in the centre, centre की तरफ फेस करके बैठे हैं, तो जो ए है ना उसका राइट यहाँ पे होगा बी। जिस पोजीशन में आप अभी बैठे हो आपका राइट कौन सा है? आपका राइट हैंड यहाँ ही होगा ना, तो ए का भी राइट हैंड कहाँ हुआ? यहाँ पे। अब अगर मैं आउटसाइड ऑफ द सर्कल लेके देखूं तो जो पोजीशंस है वो हमारी ऑपोजिट हो जाएंगी। ऑपोजिट कैसे होंगी? अब देखो ए का आपको राइट में बी बिठाना है, राइट आपका यहाँ पे होना चाहिए, बट क्योंकि आप बाहर देख रहे हो तो आपका राइट कहाँ पे होगा? यहाँ पे, और आपका लेफ्ट कहाँ पे होगा? यहाँ पे। इतनी बात समझ में आई? तो ये छोटा सा एक बेसिक कॉन्सेप्ट था जो हमें ध्यान रखना है, और मैं इसको थोड़ा सा इरेज कर देती हूँ ताकि जो हमारी कंडीशन है आगे आने वाली वो हम बहुत ही अच्छे से नोट कर लें और हमें प्लॉट करने में थोड़ी आसानी भी हो जाए। तो I hope जितने पॉइंट्स मैंने आपको अभी तक बताए हैं वो आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे कि हमें इनके अरेंजमेंट एक्चुअल में करनी कैसे है। एक छोटा सा ही ट्रिक पॉइंट था जो हमें समझना था और वो हमें समझ में आ चुका है। अब हम देखेंगे कि इसने बोला क्या है। पहली कंडीशन में वो ये बोल रहा है कि जो आउटर मोस्ट व्हील है ना उसमें ब्लू पार्ट जो है वो पोजीशन टू में है। आपको पता है पोजीशन टू ये वाली है और आउटर मोस्ट ये है, तो ब्लू कहाँ आ जाएगा? यहाँ पे। इनर मोस्ट व्हील में ऑरेंज पार्ट जो है वो पोजीशन फोर में है, पोजीशन फोर ये रही, इनर मोस्ट ये रहा, तो ऑरेंज का आ गया यहाँ पे। इतनी बात समझ में आई? नेक्स्ट उसने बोला है जो pink part middle of the wheel में है, pink part middle of the wheel में है, वो इमीडिएट राइट किसके है? Green part outer most wheel के। Green part outer most wheel के राइट में कौन है? Pink part of the middle wheel. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैम आपने तो अरेंजमेंट कर दी कि वो लोग सर्कल के सेंटर में देख रहे हैं, राइट, क्योंकि हमारा राइट यहाँ बनता है, लेफ्ट यहाँ बनता है। बट कंडीशंस को मैं उस तरीके से नोट कर रही हूँ कि आपको भी जिस पोजीशन में अभी आप बैठे हो आप उसके अकॉर्डिंग कंडीशंस नोट करो, बट जब हम सर्कल में प्लॉट करेंगे तो हम सर्कल के अकॉर्डिंग कर देंगे। तो ये मुझे थोड़ा सा एक ईजी वे लगता है, मैं आपको उसी वे में बता रही हूँ। पहली कंडीशन हो गई। उसके बाद उसने क्या बोला है कि मिडल व्हील में जो रेड पार्ट है वो पोजीशन सिक्स पे है। पोजीशन सिक्स ये रही, रेड पार्ट ये रहा, मिडल व्हील ये रहा, तो रेड पार्ट यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद उसने बोला है कि जो व्हाइट पार्ट है इनर मोस्ट व्हील का वो इमीडिएट राइट है blue part of the outer most wheel के। जो व्हाइट पार्ट है इनर मोस्ट व्हील का, वो इमीडिएट राइट किसके है? Blue part of the outermost wheel के। और blue part of the outermost wheel की आप अरेंजमेंट यहाँ पे कर चुके हो तो आपको पता है कि व्हाइट इमीडिएट राइट में है। राइट इसका हमेशा यहाँ चलेगा और लेफ्ट इसका हमेशा यहाँ चलेगा क्योंकि वो बाहर देख रहे हैं। तो अब आप ये चीज़ देखो कि ब्लू का जो इमीडिएट राइट है वो यहाँ बनेगा और उसने बोला इनर मोस्ट का तो व्हाइट यहाँ पे आ गया, तो ये कंडीशन हमारी फुलफिल हो चुकी है। उसके बाद देखो उसने बोला है कि जो वॉयलेट पार्ट है इनर मोस्ट व्हील का वो इमीडिएट लेफ्ट है ऑरेंज पार्ट मिडल व्हील के। ऑरेंज पार्ट मिडल व्हील के इमीडिएट लेफ्ट कौन है? वॉयलेट पार्ट किसका? इनर मोस्ट व्हील का। आ गई बात समझ में। उसके बाद उसने बोला कि जो रेड पार्ट है इनर मोस्ट व्हील का, पिंक पार्ट है मिडल व्हील का और येलो पार्ट है आउटर मोस्ट व्हील का, वो सेम पोजीशन पे आएंगे। सेम पोजीशन पे वो कब आ सकते हैं? मतलब जब वो यहाँ पे इकट्ठे अरेंज होंगे। इकट्ठे उसने कैसे बोला है कि येलो जो है वो आउटर मोस्ट में आना चाहिए, पिंक जो है वो मिडल में आना चाहिए और रेड जो है वो इनर मोस्ट में आना चाहिए। मतलब ये लोग ऐसे आएंगे सेम पोजीशन में। Is that okay? कोई कलर्ड व्हील है, कलर्ड पार्ट है व्हील के अंदर, वो ना तो इमीडिएट राइट है और ना ही इमीडिएट लेफ्ट है अपने ही कलर के। अब इसका मतलब क्या हुआ, अगर हमने ब्लू के अरेंजमेंट यहाँ पे करी है तो ब्लू के इमीडिएट राइट में भी ब्लू नहीं आ सकता और इमीडिएट लेफ्ट में भी ब्लू नहीं आ सकता। मतलब ब्लू के अरेंजमेंट पोजीशन वन और थ्री पे नहीं हो सकती। सिमिलरली अगर हम व्हाइट का देखें तो व्हाइट के इमीडिएट लेफ्ट में भी कुछ नहीं आ सकता और इमीडिएट राइट में भी कुछ नहीं आ सकता। तो व्हाइट की पोजीशन जो अरेंजमेंट है वो इन दो सर्कल्स में पोजीशन टू और पोजीशन एट में नहीं हो सकती है। उसके बाद उसने बोला है कि जो ग्रीन पार्ट है वो पोजीशन वन में आ रहा है किसी ना किसी व्हील में। अब आपको पता है कि आप यहाँ पे व्हाइट को प्लॉट कर चुके हो, मतलब ग्रीन या तो मिडल व्हील में आ जाएगा या फिर आउटर मोस्ट व्हील में आ जाएगा। लास्ट में उसने बोल दिया कि जो व्हाइट पार्ट है मिडल व्हील का, व्हाइट पार्ट जो है मिडल व्हील का, वो इमीडिएट राइट किसके है? Yellow part of the outermost wheel के। इतनी अरेंजमेंट आपको समझ में आई? I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी जो भी मैंने कंडीशंस यहाँ पे नोट डाउन करी हैं। अब आपको Question में स्टार्टिंग में ये बोला गया था कि जो व्हाइट है ना वो पिंक के हमेशा राइट में रहेगा, पिंक के हमेशा राइट में व्हाइट रहेगा हर एक सर्कल में। तो अगर पिंक के राइट में व्हाइट है तो पिंक की अरेंजमेंट यहाँ होनी चाहिए। एम आई राइट? पिंक की अरेंजमेंट अगर यहाँ हो पाएगी तभी तो व्हाइट की अरेंजमेंट हम लोग यहाँ पे कर पाएंगे ना। ये कंडीशन तो ये पिंक की अरेंजमेंट हम यहाँ पे कर चुके हैं। उसके बाद देखो उसने ये वाली कंडीशन बोली थी, येलो पिंक और रेड वाली।
येलो तो आना चाहिए आउटर मोस्ट में, पिंक आना चाहिए मिडल में और रेड आना चाहिए इनर मोस्ट में। अगर मैं यहाँ पे येलो, पिंक और रेड लेके देखूं तो पिंक के ना तो इमीडिएट लेफ्ट ना तो इमीडिएट राइट पिंक आ सकता, मतलब ये कंडीशन कैंसिल होगी। मैं यहाँ पे लेके देख लेती हूँ येलो, पिंक और रेड। रेड के ना तो इमीडिएट राइट ना तो इमीडिएट लेफ्ट आ सकता, तो ये कंडीशन भी कैंसिल होगी। तो मतलब रेड यहाँ पे भी नहीं आ सकता, तो ये कंडीशन भी कैंसिल होगी। हमारे पास सिर्फ इसके लिए बच कौन सी कंडीशन रही है, येलो, पिंक और रेड। इतनी बात समझ में आई? इसको थोड़ा सा मैं इरेज कर देती हूँ ताकि हमें जो आगे वाली कंडीशंस है वो नोट करने में आसानी हो जाए। I hope आपको यहाँ तक तो अच्छे से समझ में आ गया होगा। फर्स्ट कंडीशन अगर आप देखोगे कि पिंक मिडल में आ रहा है, तो पिंक यहाँ पे हम मिडल व्हील में लगा चुके हैं, और जो ग्रीन है उसके इमीडिएट राइट में आ रहा है pink. Green outer most wheel में बैठ रहा है और उसके इमीडिएट राइट में पिंक आ रहा है। अगर इमीडिएट राइट में पिंक आ रहा है तो ग्रीन यहाँ आना चाहिए ना, ग्रीन का इमीडिएट राइट ये हुआ। I hope I am clear. Green के इमीडिएट राइट में हमने पिंक बिठा दिया और यहाँ पे हमारी ग्रीन की भी जो कंडीशन है वो फुलफिल हो चुकी है। तो ये दो कंडीशंस हमारी यहाँ पे हो गई और ये तीसरी वाली भी हो गई। उसके बाद ये फोर्थ वाली कंडीशन देखो आप, येलो जो है आउटर मोस्ट व्हील का, उसके एकदम राइट में कौन आ रहा है, व्हाइट, वो भी मिडल व्हील में। येलो जो है आउटर मोस्ट व्हील का, उसके एकदम राइट में कौन आएगा, व्हाइट, मिडल व्हील के। ये आ गई आपको समझ में। और क्योंकि उसने Question में पहले बोला था कि पिंक के इमीडिएट राइट वाइट होना चाहिए, तो यहाँ से हमारी क्रॉस चेक भी हो गई कि हमने ये चीज़ सही लिखी है, तो ये भी हो गई। अब हमारे पास कंडीशन बच रही है ये वाली, वॉयलेट इनर मोस्ट और ऑरेंज जो है वो मिडल में आए। अब देखो अगर मैं वॉयलेट को यहाँ बिठा दूं, यहाँ पे ऑरेंज यहाँ तो नहीं आ सकता, मतलब ये कैंसिल। अगर मैं वॉयलेट को यहाँ बिठाऊं, ऑरेंज यहाँ भी नहीं आ सकता क्योंकि इमीडिएट राइट और इमीडिएट लेफ्ट ऑरेंज नहीं बैठ सकता, ये भी कैंसिल हो गई। वॉयलेट यहाँ भी नहीं बैठेगा क्योंकि ऑरेंज यहाँ पे भी नहीं आ सकता। सेम कलर एक दूसरे के ऊपर कैसे आ सकते हैं, जब उनकी जो अरेंजमेंट ही है वो चेंज ही है, तो सेम कलर एक दूसरे के ऊपर आ ही नहीं सकते। उसके बाद देखो अगर मैं वॉयलेट को यहाँ पे बिठा दूं तो ऑरेंज यहाँ आ सकता है, क्यों नहीं आ सकता? ऑरेंज की अरेंजमेंट हमें यहाँ पे पता चल चुकी है। अब आप देखो कि हमें यहाँ से पता चला कि रेड है, उसके बाद वाइट आएगा, वाइट के बाद पिंक आएगा, पिंक के बाद वॉयलेट आएगा, वॉयलेट के बाद ऑरेंज आएगा। इन कलर्स की अरेंजमेंट ऐसे बनेगी। और अगर हम यहाँ से अपनी नज़र घुमा के देखें तो रेड के बाद वाइट आ रहा है, आ रहा है, वाइट के बाद पिंक आ रहा है, आ रहा है, पिंक के बाद क्या आना चाहिए वॉयलेट, वॉयलेट के बाद क्या आना चाहिए ऑरेंज। तो ये भी हमने इसकी कंडीशन फुलफिल कर दी है। अब अब एक बात आप ये देखो कि आपको Question में पहले बोला गया था कि जो वाइट है वो पिंक के इमीडिएट राइट में आ रहा है, एम आई राइट? तो ये जो आउटर मोस्ट सर्कल है एक बार हम इसको लेके देखते हैं कि वाइट जो है वो पिंक के इमीडिएट राइट में आ रहा है।
अगर मैं पिंक के अरेंजमेंट यहाँ पे कर दूं तो वाइट यहाँ नहीं आ सकता, मतलब पिंक यहाँ पे नहीं आएगा। अगर मैं पिंक के अरेंजमेंट यहाँ कर दूं तो वाइट यहाँ आ जाएगा, क्यों नहीं आएगा? अब देखो हमारे पास कलर्स कौन कौन से बच रहे हैं, रेड और वॉयलेट, ऑरेंज। हमारे पास ये तीन कलर्स बच रहे हैं। अब रेड की अगर हम अरेंजमेंट देखें कि कहाँ कहाँ हो सकती है, यहाँ पे तो नहीं हो सकती, यहाँ पे भी नहीं हो सकती और यहाँ पे भी नहीं हो सकती। इमीडिएट राइट भी नहीं आ सकता, इमीडिएट लेफ्ट भी नहीं आ सकता और सेम में भी नहीं आ सकता। मतलब रेड तो यहाँ पे आ ही नहीं रहा। That means जो व्हाइट और पिंक वाली हमने यहाँ ली थी वो हमारी अभी गलत हो चुकी है। मतलब जो व्हाइट और पिंक है वो कहाँ आने चाहिए, एक बार हम उनको यहाँ पे ले लेके देख लेते हैं। व्हाइट को यहाँ पे, पिंक को यहाँ पे। अगर व्हाइट और पिंक यहाँ आ गया और रेड इन दोनों में नहीं आ सकता तो रेड कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा रेड। इतनी बात समझ में आई, ये हमने इसको सेट कर दिया। अब आपको पता है कि जो रेड के बाद वाली अरेंजमेंट है वो कैसे चलेगी, रेड के बाद व्हाइट, व्हाइट के बाद पिंक, पिंक के बाद वॉयलेट, वॉयलेट के बाद ऑरेंज। तो रेड के बाद व्हाइट, व्हाइट के बाद पिंक, पिंक के बाद वॉयलेट, वॉयलेट के बाद ऑरेंज। हमारे पास हमारे कलर्स की अरेंजमेंट ये वाली आ चुकी है कि हमारे कलर्स इसी ही अरेंजमेंट में सारे के सारे सर्कल्स में फिट होंगे। अब ऑरेंज के बाद वाली बच रही थी, ऑरेंज के बाद देखो कौन सा कलर आ रहा है, येलो। येलो के बाद देखो कौन सा आ रहा है, ग्रीन। ग्रीन के बाद देखो कौन सा आ रहा है, ब्लू। ब्लू के बाद रेड। हमारी ये वाली अरेंजमेंट पूरी हो गई। अब यहाँ से देख लो, ऑरेंज के बाद येलो, येलो के बाद ब्लू, ब्लू के बाद येलो के बाद ग्रीन, ग्रीन के बाद ब्लू हो गई। तो ये वाली जो अरेंजमेंट है हमारी पूरी हो चुकी है। छोटा सा ट्रिक था, ट्रिक हमें समझ में आ गया, कंडीशंस हमने नोट करी और साथ ही साथ हम सारी कंडीशंस को एक दूसरे के साथ जोड़ते गए और हमारा Question बन चुका है। अब हम देखते हैं इसके आगे वाले क्वेश्चंस जो हैं उसके क्या आंसर्स होंगे। पहले Question में उसने बोला कि जो पोजीशन ऑफ द पिंक है in the middle wheel with respect to yellow part in the same wheel बताना है। मतलब पिंक और येलो मिडल व्हील में देखो कहाँ है, पिंक ये रहा, येलो कहाँ है, ये रहा। पिंक की पोजीशन बतानी है येलो के पार्ट, येलो के अकॉर्डिंग। तो येलो के अकॉर्डिंग पिंक आ जा रहा है one two three, third to the right जाएगा या फिर one two three four five, fifth to the left जाएगा। थर्ड टू द राइट हमें दिख रहा है, तो यही हमारा आंसर हो गया। उसके बाद उसने बोला कि स्ट्रेट लाइन कौन कौन फॉर्म कर रहा है, अगर ये इनर होगा, ये मिडल होगा और ये आउटर में आएगा। तो हम लोग देख लेते हैं कि इस अरेंजमेंट में हमारे पास सर्कल्स में कौन कौन से कलर्स बन पा रहे हैं। पिंक, येलो, रेड, इनर से शुरू करना है। पिंक, येलो, रेड नहीं बन रहा। Yellow, pink and blue, yellow, pink and blue भी नहीं बना। White, orange and green, white, orange और ग्रीन भी नहीं बना। Pink, blue and yellow, pink, blue and yellow भी नहीं हुआ। Green, red and violet, green, red and violet हमारे पास यहाँ पे आ चुका है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, ई। उसके बाद बोला कि ब्लू पार्ट की जो पोजीशन है मिडल व्हील में हमें वो बतानी है। मिडल व्हील में ब्लू कहाँ आ रहा है, पोजीशन फाइव पे, तो ये भी हो गया।
नेक्स्ट में उसने बोला कि अगर पोजीशन वन को एट से चेंज कर दो, टू को सेवन से चेंज कर दो, थ्री को सिक्स से चेंज कर दो और फोर को फाइव से चेंज कर दो, तो हमें पोजीशन बतानी है orange part in the middle wheel की, किसके रिस्पेक्ट में, green part in the inner wheel. Green part in the inner inner wheel तो ये रहा, orange part in the middle wheel कहाँ है, ये रहा। हमें इनकी पोजीशंस बतानी है। अब उसने बोला था कि जो सेकंड है उसको हमने सेवन से चेंज किया है और जो हमारे पास सिक्स्थ है उसको हमने किससे चेंज किया, थर्ड से। ठीक है, अगर आप अपना एक कॉमन सेंस लगाओगे तो आपको ये चीज़ दिख रही है कि चाहे वो इधर से जाए चाहे वो इधर से जाए, वो फोर्थ टू द राइट आएगा या फिर फोर्थ टू द लेफ्ट आएगा। One two three four, one two three and four. तो फोर्थ वाला यहाँ पे आपको कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, सी। तो जो सी है वो ही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये वाली हमारी पूरी पजल बन चुकी है, क्वेश्चंस भी Solve हो चुके हैं। आई होप आपको ये वाली पजल बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कुछ डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे बेझिझक पूछ लेना, I definitely reply you all.
तो जैसे कि आप सब लोगों ने अभी देखा कि हमने गाइडली का Question किया है, या मैं कहूँ फॉर्मरली IBPS गाइड का हमने Question किया है। तो गाइडली आपके लिए एक एक्सप्रेस वीडियो कोर्स लेके आई है। ये कंप्लीट कोर्स है जिसमें आपको लाइव क्लासेस भी मिलेंगी और ईयरली Mock Test series भी मिलेंगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको 1200 प्लस Mock Test series मिलेंगी banking, insurance, railway and SSC exams के लिए। 500 प्लस वीडियोस मिलेंगी बैंक एंड इंश्योरेंस एग्जाम्स के लिए। आपको लाइव क्लासेस भी मिलेंगी 350 प्लस आवर्स की। खास बात और है कि ये लोग एक टेलीग्राम ग्रुप में आपको पर्सनल गाइडेंस देंगे जिसमें जो इनके टीचर्स हैं they will give you their personal guidance. इस जो कोर्स है उसकी लाइफ टाइम वैलिडिटी रहेगी, जब भी आप खरीदो तब से उसकी लाइफ टाइम वैलिडिटी आपको मिलेगी। ये जो कोर्स है आपको मोबाइल और लैपटॉप दोनों पे ही एक्सेस हो जाएगा। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहां से क्लिक कीजिए और Studyniti कोड यूज करके आपको 10% का Discount मिल जाएगा।